नमस्कार, मैं हूं मनीषा झा, आप देख रहे हैं ABNN NEWS. गुजरात में विधानसभा चुनावों से पहले भारतीय जनता पार्टी ने अपने नेतृत्व में बदलाव कर विजय रुपाणी को हटाकर भूपेंद्र पटेल को मुख्यमंत्री बना दिया। हालांकि इस रेस में उप मुख्यमंत्री नितिन पटेल का नाम सबसे आगे चल रहा था, लेकिन अब माना जा रहा है कि वे पार्टी से नाराज हैं। पर सोमवार को आंखों में आंसू लिए नितिन पटेल ने किसी भी तरह की नाराजगी से इनकार कर दिया। दरअसल गुजरात के नए मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने सोमवार सुबह जाकर नितिन पटेल से उनके आवास पर मुलाकात की। इस बीच नितिन पटेल ने भावुक होते हुए कहा कि उन्होंने पार्टी को 30 साल दिए हैं, ऐसे में उन्हें पार्टी से कोई गिला शिकवा नहीं है। नितिन पटेल ने कहा कि मुझे पार्टी ने पिछले 30 साल में काफी कुछ दिया। वह नरेंद्र मोदी की कैबिनेट में रहे, बाद में आनंदीबेन की कैबिनेट में रहे और फिर विजय रूपाणी के दौर में वह उप मुख्यमंत्री रहे। उन्होंने अपनी बात जारी रखते हुए कहा कि भूपेंद्र पटेल उनके पुराने दोस्त हैं। मैंने उन्हें मुख्यमंत्री बनने पर बधाई भी दी, साथ ही उन्होंने मुझसे मार्गदर्शन मांगा। ऐसे में उन्हें शपथ ग्रहण करते देख काफी खुशी होगी। नितिन पटेल कहते हैं कि वह किसी से नाराज नहीं हैं। जब वह 18 साल के थे तब से ही बीजेपी के लिए काम कर रहे हैं। ऐसे में कोई पद मिले या ना मिले, वह हमेशा पार्टी के लिए काम करते रहेंगे। साथ ही उनके मुताबिक केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सोमवार को शपथ ग्रहण में शामिल होने के लिए पहुंच रहे हैं। ऐसे में वह खुद उन्हें एयरपोर्ट पर रिसीव करने के लिए जाएंगे। गौरतलब है कि गुजरात में साल 2022 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। इससे पहले ही बीजेपी ने अपना मुख्यमंत्री बदल लिया और पटेल समुदाय के भूपेंद्र पटेल को मौका दिया है। हालांकि नितिन पटेल का नाम इस बार भी मुख्यमंत्री बनने की रेस में था। बता दें कि जब आनंदीबेन पटेल को हटाया गया था तब भी नितिन पटेल का नाम सबसे आगे था, लेकिन ये मौका विजय रूपाणी को दे दिया गया था। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।